वेल्कम टू एक्टी रेसिपीज मैं हूँ जोटसना आज में बनाने जा रही हूँ स्वीट कोकोनेट राइस चलिए देख लेते हैं इन्हें बनाने के लिए हमें कौन-कौन सी चीज़े चाहिए एक बॉल राइस जिसे हमने अल्रडी उबाल लिया है गुड क्रस्ट किया पो इसमें दा लेंगे देशी घी गारंग हो रहा है सबसे पहले दा लेंगे हम छोती राइची देशपत्ता अब इसमे दालते हैं हम बदाम साथे साथ इस घिलाते रहेंगे खाजृ पेशमिश थोड़ा सा भून लेंगे हम ड्राइफू को एक या दो लॉंग डालेंगे खु तपलَّब लगातार इससे हिला रहентов हैं अब इससे और दॉला एंगें डालेंगे गोर्ट हो गया है अब इस में सब्सक्राइब कोगोनेट हैंशनकों अब में छावल को अच्छी तरह सेमिक्स कर दिये है इसे अच्छी तरह से mix कर दिया है, अब इसे हम कम से कम दो मिनट लिए धीमी आज पर धखका रख देंगे, ताकि गुड़ जो है, पूरी तरह से इसमें mix हो जाए चलिए, इसे धख देते हैं, सिर्फ 2 मिनट के लिए, ध्यान रखे धीमी आज पर, दो मिनट हो गए हैं, चलिए देख लेते हैं, यह देखे हैं, अच्छी तरह से मिल गया है, बहुत अच्छी खुश्पु आ रही है, और अब फाइनली इसे हम सर्विंग प्रेट में निकाल लेते हैं, यह देखे, रेडी है, स्वीट कोकोनेट राइस, आइ होब यह आप जरूर पसंद आएंगे, इसे तरह की रेसिपीज के लिए, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, मैं आपसे फिर मिलूंगे कुछ और भी स्वाधिस र झाल